हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू मैं चैनल तोप परसनेल्टीज फ्रेंट्स आज के वीडियो में हम बात करेंगे हसल 2.0 के विनर एंसे स्क्वेर के बारे में कहते हैं कि यूद के भाषा यूद ही समझती है और इन दिनों यूवाओं को जिनके बोली जिनका अंदाज खूब भा रहा है वो हैं अभिशेक बैसला जिने हम सब MC स्क्वेर के नाम से ज़्यादा जानते हैं उनके गाने लोगों के सिर्फ चड़कर बोल रहे हैं सुभा पर सिर्फ उन्ही के गाने उन्ही का नाम है तो स्टाइल में भी उन्हें कोपी करने से यूवा नहीं चूक रहे इसका कारण है हसल 2.0 नाम के रियालिटी शो जिसमें इस 23 साल के नोजवान ने अपने हुनर से जी लेकिन आज MC स्कुएर ने अपनी एक अलग और अनूठी पहचान बना ली है काफी समय से ही MC स्कुएर को म्यूजिक में दिल चस्पी थी वो पहले कविता और गजल लिखा करते थे लेकिन फिर 5-6 साल पहले उन्होंने रैप करना शुरू कर दिया बस इसमें मज़ा आने ल इस रियलिटी शो में अभिशेक ने कई धासू गाने गाए और जबरदस्त रैप भी किया आलम ये है कि अब हर किसी की जुबान पर इनी के गाने हैं और इनी का गाना और इनी का नाम खासतोर से इनका रोम रोम गाना जबरदस्त हिट रहा है MC Square की खास बात ये है कि वो गुर्जर परिवार से हैं और उनके गानों में उनकी बोली के जलक साफ नजर आती है उनका ये गाना आज भी सबरदस्त हिट जा रहा है जिसे काफी सुना जा रहा है MC Square ने इस गाने को परफॉर्म किया तो खुद रैपर बाच्छा भी इमोशनल हो गए अब हसल 2.0 के बिनर बन चुके अभी शेक वैसला के चर्चे हर और हैं खुद विराट कोहली ने भी इन्हें परसनली विश किया है और उनकी तारीफ भी की है तो फ्रेंट्स आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई शक्सियत के साथ तब तक के लिए खुश रहें मस्त रहें अगर वीडियो अच्छी लगें तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक्स तो अल थैंक्स फूर वोचिन वाई ठीकिये